देखे मुंबई की ये एक भयानक इस्तिती मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ तीन दिन से लगातार बारिश हो रही है और बारिश के चलते मुंबईकरों को खासा दिकतों का सामना करना पड़ रहा है और अब मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि किस तरीके से लोग अपने घ पहरा हुआ है कि लोग जो है वाकई ये सोचने पर मजबूर हो गये हैं कि किस तरीके से अपने घर पहुचा जाए सुरक्षित वह भी लेकिन फाइर बिगेड की टीम जो है वो पूरी तरीके से आत्याहाद बरत रही है लोगों को अपने घर तक पहुचाने में ये बाकई पूरी तरीके से जल्मक्न हो चुकी है ये पूरा जो पानी है वो दुकानों के अंदर भर चुका है और मैं आपको दिखा दूँ कि जो लोग उपर है फस फ्लोग वो भी अब सोचने पर मजबूर हो गए है कि अगर बारिश इस तरीके से होती रही तो कहीं ना कहीं वो शानी का सबब उनके लिए भी बन सकता है और ये पानी का जल स्थर उपर भी जा सकता है और अब मैं कैमरे के माध्यम साब को दिखा हूँगा ये जो रोड आप देख सकते हैं ये रोड और गाडियां खास तोर पर गाडियों को देखिया ये गाडियां बहुत महंगी ये पानी का लेवल आप देखिए जरा किस तरीके से पानी का लेवल इतना उपर आ गया ऑग्ए कि आप गाडियां ज जो हैं यहां पर डूपती हुई नजर आ रही है लोग जो है कोई नाव से देखी सामने नाव आ रही है नाव से या फिर देखिए किसी भी तरीके से अपने घर पहुचना चाहते है खाली लेकिन वहीं मैं आपको बात करूँ BMC की तो अभी यहाँ पर देखिए एक अधिरिक कह सकते हैं कि यहाँ से सप्लाई जाती है यहाँ पर भी अति पीछा नहीं छोड़ती है क्योंकि इतना जबर्दस पानी है लगातार बारिश हो रही है बले ही हर तरीके से जो है लोग आपस में एक दूसरे की मदद भी कर रहे हैं लेकिन अगर बारिश इसी तरीके